हेलो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम देखेंगे PN Junction Diode का कैरेक्टरिस्टिक। तो स्टार्ट करते हैं। हमें चाहिए होगा एक डायोड। डायोड हमने लिया D one N four zero zero two. आप चाहें तो कोई से भी डायोड ले सकते हैं, D one N four zero seven भी ले सकते हैं, वन भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे फोर जीरो जीरो टू लिया है। एक लोड रजिस्टर, रजिस्टर आप चाहे पहले लगाएं चाहे बाद में लगाएं। एक डीसी सोर्स, क्योंकि हमें डीएससी डीसी एनालिसिस करना है इसका। एक ग्राउंड। डायोड को कैरेक्टरिस्टिक कैरेक्टरिस्टिक प्रैक्टिकल को अगर आप ब्रेडबोर्ड पर भी करेंगे तो आपको एक डीसी सप्लाई, एक एमीटर, एक वोल्ट मीटर, एक डायोड, एक रजिस्टर चाहिए होता है। सेम वही कनेक्शन वही कनेक्शन हम वैसे ही करना है यहाँ पे। डी सप्लाई का पॉजिटिव रजिस्टर, रजिस्टर से डायोड के पॉजिटिव में फॉरवर्ड वाइज के लिए ये हमने कनेक्शन बना दिए हैं। बीच बीच में आप सर्किट सेव करते चलेंगे। सर्किट हो गया हमारा। इसका PSPICE फाइल क्रिएट करेंगे, न्यू सिमुलेशन प्रोफाइल। हमें इसका डीसी एनालिसिस करना है तो हम यहाँ पे चेंज करेंगे टाइम डोमेन को डीसी स्वीप से। डीसी स्वीप में पैरामीटर्स आप चेक करेंगे, देखिए वोल्टेज सोर्स सेलेक्ट हो रखा है। जो भी हमने वोल्टेज सोर्स दे रखा है, यहाँ पे यूज़ कर रखा है, उसका नाम देंगे। हमने यहाँ डीसी सोर्स यूज़ कर रखा है we one. आप उसको रीनेम करें, कुछ भी नाम दे सकते हैं, V D C, V input, तो वही नाम हमें यहाँ पे मेंशन करना होगा। उसकी वोल्टेज रेंज हम यहाँ पे देंगे, कितने वोल्ट से कहाँ तक देंगे। स्टार्ट वैल्यू ज़ीरो, एंड वैल्यू हमने टेन वोल्ट दे दी है। ये रेंज आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। इंक्रीमेंट मैंने करा है point one volt, point one के वोल्ट के स्टेप से ये जनरेट करेगा, डेटा जनरेट करेगा। अब इसे रन कराएंगे हम। यहाँ पे देखिए टेन वोल्ट का स्केल हमारे पास आ गया है। अब इसमें वेव ट्रेस करनी है हमें, जाएंगे ट्रेस में, एड ट्रेस, हमें क्या चेक करना है, डायोड करंट। डायोड के अक्रॉस क्या हमें क्या करंट मिल रहा है वो हमें ट्रेस करना है। तो उसके हमने क्या सेलेक्ट किया है यहाँ पे, आई डी वन। डायोड का, डायोड हम डायोड का नंबर हमारे पास क्या है, डी वन, इसलिए डायोड का करंट हमने सेलेक्ट किया है। उसकी वेव हमें ट्रेस करनी है यहाँ पे। उस सेलेक्ट किया तो नीचे ये वेव आ गई हमारी यहाँ पे। ओके करेंगे। यहाँ पे देखिए आप, <clears throat> ये आपकी वेव का करंट आपका लीनियरली इंक्रीज होता जा रहा है। टेन वोल्ट तक के स्केल में आप देखिए, करंट आप देखिए टेन मिली एम्पेयर तक का स्केल ऊपर दे रखा है, तो करंट आपका लीनियरली इंक्रीज होता जा रहा है। और वो नोटिस करेंगे तो फॉरवर्ड बायस में क्या होता है, PN junction silicon diode में क्या होता है, करंट कहाँ इंक्रीज होता है, पॉइंट सेवन वोल्ट के बाद। उससे पहले आपका देखेंगे करंट यहाँ पे हम देखेंगे स्टार्टिंग में करंट आपका बहुत माइनरली इंक्रीज हो रहा है। देखिए नीचे माइक्रो में दिखाई दे रहा है। <clears throat> अब वोल्टेज हमारा seven hundred milli second milli volt मतलब पॉइंट सेवन वोल्ट हो गया। पॉइंट सेवन वोल्ट के बाद ही हमारा करंट इंक्रीज होना स्टार्ट होगा और लीनियरली हमारा सर्किट में करंट लीनियरली इंक्रीज हो रहा है पॉइंट सेवन वोल्ट के बाद ही। Before point seven volt, less than point seven volt आपका करंट बहुत माइनरली इंक्रीज हो रहा था। ठीक है, अब हम चेक करेंगे डायोड के अक्रॉस करंट कितना तेज़ी से इंक्रीज, कैसे कंडक्टिंग स्टार्ट, कब कंडक्ट स्टार्ट कर रहा है। जैसे कि आप लोगों को पता है कि डायोड कंडक्ट कब करता है सिलिकॉन डायोड में पॉइंट सेवन वोल्ट के बाद। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे एक्स एक्सेस में डायोड का वोल्टेज मेंशन करेंगे। यहाँ पे हमने क्या किया है, डायोड का वोल्टेज, डायोड के अक्रॉस हमारा करंट इंक्रीज कब हो रहा है चेक करेंगे। देखिए यहाँ पे देखिए अब करंट कैसे इंक्रीज हो रहा है। इनिशियली कहाँ जाके वोल्टेज इंक्रीज हो रहा है, करंट कहाँ इंक्रीज हो रहा है, पॉइंट सेवन वोल्ट से पहले, और उससे पहले आपका सेवन हंड्रेड मिली वोल्ट मतलब पॉइंट सेवन वोल्ट, उससे पहले करंट आपको देखो बिल्कुल फ्लैट जा रहा है, माइनरली चल रहा है। इसको एग्जैक्टली हम ट्रेस में देखते हैं, अभी एग्जैक्ट वैल्यू देखते हैं यहाँ पे कि क्या करंट चल रहा है। यहाँ पे टॉगल कर्सर इनेबल किया हमने और यहाँ पे आप चेक करिए कि कितना मिली वोल्ट पे करंट कितना चल रहा है हमारा।
ये देखिए जहाँ से हमने स्टार्टिंग में हमारा करंट ज़ीरो चला, चल रहा था, उसके बाद देखिए करंट तेईस से कितना तेज़ी से राइज होना स्टार्ट हुआ है, two four five six seven eight nine milli volt. Voltage अगर हम नोटिस करेंगे तो पॉइंट सेवन वोल्ट से नीचे है, मतलब सेवन हंड्रेड मिली वोल्ट से नीचे ही चल रहा है हमारा वोल्टेज। मतलब नी वोल्टेज तक पहुंचते पहुंचते हमारा डायोड कंडक्ट करना स्टार्ट कर चुका है। उसके अक्रॉस हमें करंट तेज़ी से मिलना स्टार्ट हो गया है। यहाँ देखिए उससे पहले बात, उससे पहले कुछ नहीं था, करंट अभी तो माइनर इंक्रीज हो रहा था, उसके बाद हमारा करंट कितना तेज़ी से इंक्रीज होना स्टार्ट हुआ है। इस तरह से हमने देखा कि PN junction diode silicon diode का कंडक्टिंग वोल्ट पॉइंट सेवन वोल्ट होता है, उसके बाद करंट तेज़ी से राइज होना स्टार्ट हुआ है। ये हमारा पीएन जंक्शन का फॉरवर्ड बाइस का कैरेक्टरिस्टिक हमने यहाँ देखा है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को इन वीडियोस का फ़ायदा मिल सके। Thank you for watching.